हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबीका स्लीपी क्लासीज में तो आज का जो हमारा प्रमिक्स रहेगा पांच कोशन्स हम डिसकस करेंगे एकॉनमी के और पर्टिकुलर्ली आपके गौवर्मेंट फाइनाइस वाले टॉपिट से तो शुरुवात करते हैं आज के प्रमिक्स की पहले कुशने के साथ जहां पर बहुत ही सिंपल जीज आप से पूची गी है बहुत बार आपने सुना भी होगा कि जो फंडिंग और इंप्लिमेंटेशन की जाती है गौवर्मेंट स्कीम्स उनसर लेटर अब आपको यहां पर पहली सिंपनी के जाती हैं आपकी फीने sector schemes हैं, वो they are completely financed by the central government, but जो उनकी implementation है, वो आपकी state government करती है यहाँ पर third में कह रहे हैं कि जो आपकी state sector schemes है कि उनकी financing जो होती है, state government दोरह की जा सकती है, की जाती है और साथ के साथ वहाँ पर वो grants भी receive कर सकते हैं, केंदरिय सरकार से, और basically उसकी जो implementation है, वो आपकी वहाँ पर राजय सरकार ही करेगी, तो यह तीन statement आपको दी गई हैं, बहुत बार यह जितनी भी आगर आप scheme related questions देखें, तो वहाँ पर आपको उनकी कौन सी category की scheme है, इस से related question पूसा सकता है, कौन उसकी implementation कर रहा है उस related question पूसा सकता है, तो इस basic concept clear होना बहुत दादा important है, correct option यहाँ पर mark कीजिए, फिर discuss करते हैं इस question को तो देखें, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपकी पहली statement ही correct है, कि basic से अगर हम बात करें आपकी center sector schemes की implementation की बारे में जो बात की रहेगी, state government दोर ही की जाएगी किसी प्रकार की कोई भी grant यहाँ पर केंदरी सरकार उन्हें वहाँ नहीं देगी हालंकि वो loan ज़रूर रह सकते हैं और इसकी जो implementation है वो तो आपकी राजसरकार ही करेगी, तो पहली segment है आपकी correct हुई तो basic सा difference देखना हो अगर किस तरीके से financing होती है, किस तरीके से implementation होती है, तो जो आपकी center sector schemes आगी, completely आपकी central government दोरा finance की जाएगी, implementation भी central government दोरा ही की जाएगी, और basically जो आपकी schemes है, they are related to the union list of the schedule 7, जैसे कि आपकी prime minister employment generation program हो गया, hello India उसके लाबा center sponsor scheme के government रहेगी, उनकी agencies करेंगी, और mostly जो आपकी concurrent list में subjects रहते हैं, उनके उपर वहाँ पर आपकी schemes यहाँ पर formulate की जाती है, सवच भारत mission हो गया, मनरेगा हो गया, ठीके जी, उसके लाबा अगर हम देखें, जो आपकी state sector schemes है, funding भी, implementation भी state government दोरा ही कीजएगी, किसी प्रकार की कोई grant नहीं मिलती, इस तरीकी की schemes के लिए, हालंकि वो loan avails कर सकते हैं at the consensional rates, जैसे कि आपकी कालिया scheme होगी, जो कि उडिसा government दोरा शुरू की गई है, तो यह basic सा difference हर एक scheme के बारे में पता होना बहुत दोरा important है, उसी तरीके से आपकी core of the core schemes भी आती है, तो आप comment box में बताइए, कितनी आपकी core of the core schemes है, जो कि इंडिया में चल रही है, तो I hope आपने correctly mark किया हो इस question को, अगले question के और पढ़ते हैं, second question, PM गती शक्ती master plan, अब इस सर लिटल आपको कुछ statement दीखी है, आपको बताना है कौन सी statement इसे correctly यहाँ पर define कर रही है, पहले में कह रहे हैं, जो plan है an integrated project to improve the average speed of freight carriers of the Indian railways, second में कह रहे हैं कि आपका यह 10 लाख करोड की scheme है, जिसके चलते holistic इनिशेटिव है, जिसके चलते आपके freight carriers वहाँ पर run करेंगे, और उनकी जो improvement आईगी, उनका delivery time में, तो यह तीन statements आपको यहाँ पर दीगी है, अगर आपको लगता है इन वेसे कोई भी correctly define नहीं करी, तो D option यहाँ पर आपकी correct option हो सकती है, बट still एक बार current affairs जो आपके हैं, उन्हें revise कीजिए, correct option यहाँ पर mark कीजिए, पर discuss करते हैं इस question को तो देखिए, यहाँ पर correctly जो define कर रही है, वो है आपकी B statement की, यहाँ पर यह 100, 100,000,000 crores की scheme रखी गी है, ताकि जो हमारी infrastructure है, holistic infrastructure development की जा सके, पून रूप से यहाँ पर development की जा सके infrastructure की, तो basically प्राइम minister द्वारा 75th independence day के द्वारा ने announce की थी, basically जिसमें हमने बात की, कि आपकी developing की जाएगी किस चीज़ की holistic infrastructure की पून सो रूप से हर एक जगा से आपकी infrastructure की development वहाँ पर हो सके, ठीके जी, तो basically क्या करेगा यह, कि जो हमारी global profile है local manufacturers की, उसे यह raise करने में help करेगा साथ के साथ जो उनके counterparts हैं, जो उनके competing field हैं, जो उनकी competing बाकी agencies हैं, उनके साथ उनने compete करने में help करेगा, साथ के साथ नए economic zones की भी यहाँ पर possibilities यह raise करता है, ठीके जी, और यह जो basically जो हमारा national infrastructure pipeline है, उसी के अधार पर यह आपका plan यहाँ पर तयार किया गया है NIP के बारे में discuss कर लें, तो independence day 2019 के दुरान यह आपका announce किया गया था, ambitious project है जो कि आपका rolled out period इसका कौन सा रखा गया है, 2019 से लेकर 2025 तक के लिए, ठीके जी, तो यह आपके लिए additional information यहाँ permission की गई है simple सा question था, scheme से related कोई भी अगर आपको project से little question पुछा आता है कुछ-कुछ चीजें हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी है short notes की बात दुबारा से कर लेते हैं कि कोई भी अगर आपको scheme वहाँ पर पूछी जाती है तो किस तरीके से आप बढ़ सकते हैं कि पहली बात implementation किसके दौरा की जा रही है question आपको उस तरीके से पूछा सकता है launch किसके दौरा की गई है ठीके जी, फिर बात आती है कि features क्या क्या है फिर उसके अलावा कि coverage क्या रहेगी अब कुछ ऐसी आपकी schemes होती है कुछ आपके particular unit territories रही है कुछ states में ही रहती है कुछ की pan India coverage होती है उसके अलावा अगर हम देखें कि क्या basic सा time period है जिसके लिए वो आपकी scheme launch की गई तो यह basic से important points रहता है जो कि आपको हर एक scheme से लिटर पता होने जलूरी है हर एक scheme और project से लिटर ठीके जी अगले question के और बढ़ते हैं अब यहाँ पर आपको दुबारा से कुछ statements दीगी है आपको बताना है इनमें से कौन कौन से statement आपकी एक ऐसी है जो कि incorrect है पहले में क्या कह रहे हैं कि जो आपका annual financial statement है AFS है यह document के जाता है basically किसके चलते article 112 के चलते जिसके चलते क्या करता है यह हमारी receipt और expenditure को वहाँ पर show करता है भारत सरकार के second में कह रहे हैं कि जो इंडिया में अगर हम बात करें deficit financing के बारे में तो basically यह जो tool है किस चीज के लिए उस के जाता है for raising resources for adjusting the balance of payments और third में कह रहे हैं कि जो आपका effective revenue deficit है कि basic सी definition इसकी यहाँ पर दी गई है कि it is the difference between revenue deficit and grants for the creation of capital assets तो यह आपको तीन statement दी गई है अगर आपको लगता है इन में से कोई भी incorrect नहीं है तो देखें यहाँ पर जो पहली statement बात हो रही है annual financial statement के बारे में बिल्कु correctly यहाँ पर बताएगा है article जो हमारा 112 है भारत के सम्मिधान को उसके चलते वहाँ पर आपका document तयार किया जाता है जिसमें हमारी receipts और expenditure के बारे में बताएगा आता है कि किस तरीके से जो वारत की सरकार है वो वहाँ पर अपना खर्चा कर रही है ठीके जी second जो आपकी statement है वो यहाँ पर incorrect है किस तरीके से incorrect है भी हम discuss करेंगे तो B option यहाँ पर आपकी correct option हुई तो basic से गर हम बात करें AFS से शुरू करते है annual financial statement के बारे में आपकी यह पेश की जाती है budget का ही process रहता है 112 article के तहर्त वहाँ पर आपसे पूछ ले जा सकता है कि कौन से article के अंटर आपकी यह तयार की जाती है ठीके जी तो basically में इसमें आपकी रेसिप्स रहती है, expenditure रहती है जो कि सरकार दौरा किसी यह current year में वहाँ पर खर्च किया गया है previous year और जो budget year है तीन separate parts में यहाँ पर तयार की जाती है जैसी consolidated fund of India, contingency fund of India and public account of India ठीके जी तो basically यहाँ पर कह रहता है कि यह जो पूरी सरकार basically जो आपकी statement of रेसिप्स और expenditure यहाँ पर तयार करती है तो यह आपके हर साल पार्लियमर्ट में पेश की जाती है बजट के ज़रान उसके लावा आती है आपकी बाद deficit financing के बार में तो यह situation है basically जहाँ पर आपका excess of expenditure रहता है revenue कि इतना पैसा कमाया नहीं है खर्चा जादा हो रहा है तो basically वहाँ पर यह जो gap है इसे build करने के लिए इसे gap को close करने के लिए वहाँ पर सरकार के अगरती है बारो करती है पैसा public से by the sale of bonds and creating new money तो यह काफी common method यहाँ पर use कि जाता है developing nations दोरा ताकि higher economic growth वहाँ पर achieve की जा सके एक तरीकी से artificial method है कि वहाँ पर खर्चा जादा है आमदनी कम है तो एक तरीके से नई currency वहाँ पर print करके आप bonds की sale करके artificially यहाँ पर आपकी economic growth बढ़ाने की कोशिश की जाती है ठीके जी तो mostly आपके developing nations में जो deficit financing है यह tool इस तरीके से वहाँ यूज कियाता है फिर बारादी effective revenue deficit के बारे में तो basically यह आपका क्या रहता है difference between the revenue deficits और जो आपके grants है for the creation of capital assets suggest की की थी किसके दोरा रंगराजन committee on public expenditure दोरा basically किस चीज़ पर aim रखती है to deduct the money used out of borrowing to finance capital expenditures जाद जादा assets वहाँ पर develop किये जा सके हैं तो यह कुछ-कुछ important चीज़े है important concepts है जिनके बारे में आपको पता होना जुरूरी है ठीके जी खासकर जो आपका यह वाला particular statement है यह आपको already PYQ का एक statement है आपको I think यह 2013 में या उससे पहले भी हो सकता है I am not sure about the year तो मैं यहाँ पर नहीं mention करूँगा बट यह आपका previous year question में ही इस तरीके से पूछा गया था यह आपकी deficit financing है इंडिया में किस तरीके से उसकी जाती है चार options आपको वहाँ पर दीगी थी ठीके जी तो simple सा question था अगले question क्यों बढ़ते है fourth question 15th finance commission report के बारे में बात हो रही है बहुत बार हम इसे discuss कर चुके है तो यह तो question आपके लिए easy है revision की तरीके से हम यहाँ पर देखेंगे तो तीन statement आपको दीगी है बताना है इनमें से कौन कौन statement आपकी यहाँ पर correct है चार codes आपको यहाँ पर provide किये गए है पहली statement में कह रहे हैं कि जो commission है उनकी जो recommendations है basically 2001 का जो census का data है उसको मदे नज़र रखते हुए उन्होंने recommendations वहाँ पर रखी है second में क्या कह रहे है जो commission है इन्होंने यहाँ पर recommendations दी है 6 साल के period के लिए और उसके बाद क्या कह रहे है third में कि जो commission है उन्होंने क्या recommend किया है कि एक threshold timeline fix करनी ज़रूरी है किसके लिए centrally sponsored schemes के लिए after which जो schemes रहेंगी उन्हें वहाँ पर phase out कर दियागा मतलब उन्हें वहाँ पर खदम कर दियागा तो ये तीन statements आपको दी गई है 15th finance commission से लेटेट खोड़ा सोचिए correct option यहाँ पर mark कीजिए तो देखे 15th finance commission की जो report है खास बात क्या क्या चीज़े है पहली बात तो 2001 के census को उन्हें मदे नदर नहीं रखा यहाँ पर आपके 2011 के census को मदे नदर रखते हुए उन्होंने अपनी recommendations वहाँ पर दी है और जो commission है 6 साल के उन्होंने वहाँ पर recommendations रखी है पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी finance commission ने 6 साल के period के लिए अपनी recommendations वहाँ पर रखी हो और third statement जो बात कीगी है centrally sponsored schemes के बारे में तो basically बिल्कुल correctly यहाँ पर बताया गया है कि वहाँ पर commission क्या कहा है कि एक fixed threshold timeline आपनी set कर दो कि इतने time तक कि scheme आपकी चलती रही कि उसके वाद इसे बंद कर दी जाएगा क्योंकि number of schemes आपकी overlap भी करती है जिसकी वैसे additional खर्चा भी होता है सरकार का बट still जो beneficiaries हैं उन तक वो सुविधाय नहीं पहुंच पाती ठीके जी तो यहाँ पर आपकी second और third statement correct है तो उसी के धार पर B option यहाँ पर correct option है तो वही चीज़ें यहाँ पर आपको बताएगी है chairperson आपकी नंद किशोर सिंग से N.K. सिंग तो यहाँ पर उन्हों recommendation रखे है 6 साल के लिए पहला ऐसा आपका commission है जन्होंने 6 साल के recommendations रखी है किस तरीकी के recommendations रखी है और यहाँ बहुत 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 इसकर से चुके है पहली बात तो vertical devolution की बात की गई 41% within the union and the state comments ठीके जी और जो आपका 14th finance commission था उन्होंने 42% यहाँ पर suggest किया था तो जो आपकी यह 1% की भी reduction है तो basically किस वज़से है जो कि यहाँ पर नए आपके जमुन कश्मीर को यह UT का दर्जा जो दिया गया था तो वहाँ पर आपका 1% आप यूज के जाएगा I'm sorry यहाँ पर आपको जो PDF दी जाएगी उसमें हम ensure करेंगे 1% mention दो ठीके जी उसके लावा अगर हम देखें कि क्या यहाँ पर और चीज़ें यहों ने mention की थी काफी चीज़ें यहाँ पर रखी की थी कि आपके local bodies को grant देनी है which will be the base on the population 90% basis और जो आपका area है उसे भी वहाँ पर मदनजर रखा जाएगा states के उसके अलावा क्या का है कि अगर states ने state finance commission constitute नहीं की तो कोई भी grant आपके release नहीं किया जाएंगे इस दिन states को after March 2024 की मतलब state finance commission होना तो बहुत ज़रूरी है उसके अलावा जो हमने third statement में बात की कि जो आपकी कुछ ऐसी schemes है जिनका कोई मतलब नहीं रहता बड़ से उन पर पैसा खर्च किया जाता है तो उनको यहाँ पर खतम करने के लिए आपकी यहाँ पर एक recommendation रखी गई commission दोरा कि एक timeline set कर दीजिए भाई साब कि जिसके चलती यह scheme इजने से तने period तक run करेगी उसके बाद इस scheme को यहाँ पर बंद कर दी जाएगा ठीके जी उसके बाद आपका road map पता जी गया था fiscal consolidation के लिए तो यह आपके लिए कुछ important facts है जो कि आपने notes में compile कर सकते हैं हालांकि काफी बाद discuss हो चुकी है 15 finance commission क्या उनकी recommendations थी but important रहता है time and again हम उसे revise करते हैं अगले question क्यों बढ़ते हैं तो fifth question में बात हुरी है public finance management system अब इससे related आपको यहाँ पर तीन statements दी गई हैं बताना है इनमें से कौन कौन सी correct है चार codes आपको यहाँ पर provide किये गए हैं पहले में क्या कह रहे हैं कि यह आपका PFMS है एक fund tracking system यहाँ पर तयार किया गया है ताकि जो आपकी central sector schemes है उन्हीं के निये कि उनकी effective implementation यहाँ पर की जा सके second में कह रहे हैं कि आपका basically it has an interface with the country's banking network of various public and private sector banks और third में क्या कह रहे हैं कि basically आपका यह provide करता है only the facility to track the flow of funds ठीके जी इसमें कोई आपकी payment या fund transfers की facility यहाँ पर नहीं रखी गई है तो यह तीन statement आपको दी गई है इस particular system से लेटर खोड़ा सोचिए correct option यहाँ पर मांग कीजिए पर discuss करते हैं इस question को तो देखिए बहुत simple सा concept है starting nature का आपका यह question है तो यहाँ पर आपकी सिर्फ और सिर्फ second statement ही correct है discuss कर लेते हैं कि पहली बात तो आती है आपकी public finance management system के बार में कि web based online software application यहाँ तयार कीगी है किसके दोरा CGA दोरा controller general of accounts जो कि आपके department of expenditure ministry of finance के अंदर आते हैं तो 2009 से आपकी शुरू होगी थी objective क्या था कि track करेंगे funds को जो कि आपके सभी plans के अधार पर वहाँ पर release की जाएगी बट यह आपके central sector और centrally sponsored schemes इन दोनों schemes को यहाँ पर track करता है as well as the expenditures including the finance commission grants इन सभी चीज़ों को यहाँ पर track किया जाता है इस system दोरा ठीके जी सिर्फ और सिर्फ आपका यह centrally sector schemes तक ही limited नहीं है उसके लावा कि basically यहाँ पर आपकी payment भी की जाती है accounting भी की जाती है चैनल यहाँ पर जो त्यार किया गया है reporting भी की जा सकती है जो direct benefit transfer यह जो basically यहाँ पर mechanism त्यार किया गया है सरकार द्वारा Reserve Bank of India आगया India Post Cooperative मतलब सभी को यहाँ पर integrate करते हुए PFMS के साथ महाँ पर connect कर दिया गया है ताकि अच्छे से implementation हो सके तो यह थे हमारे आज के 5 questions जिसमें की हमने थोड़े बहुत आपके government finance से लेट चीज़ा discuss की है अब जो government finance है basic जो सबसे important component इसका कब आएगा जब आपका eco survey और budget आएगा ठीके जी तो वहाँ से जब हम questions discuss करेंगे तो वो भी आपके government finance से ही रहेंगे तो तब हम इसे एक बार दुबारा से at least 10 questions तो हम इन particular segment से ज़रूर discuss करेंगे जब आपका next year यहाँ पर budget और eco survey release किया जाएगा ठीके जी तो आज के 5 questions जो भी आपका score रहा है comment box में ज़रूर mention कीजिए अगर आप काफी static nature की questions भी हमने यहाँ पर discuss की है अगर आपको लगता है कि कहीं कोई कमी रह गी है तो ज़रूर उन चीजों को अपने notes में compile कीजिए जो कि आपने यहाँ पर miss करती हो उसके अलावा जो हमारी playlist है उसका link आपको description में मिल जाएगा जिसके चलते आप easily जितनी चीज़े हम अभी तक cover कर चुके हैं जितने topics हम अभी तक cover कर चुके हैं जिन से लेटिक questions अल्रेडी हम discuss कर चुके हैं तो उनको जाके आप दुबारा एक बात देख सकते हैं ठीके जी तो कल अगर हम बात करें environment का दिन है तो पिछले हफते हमने Indian biodiversity से लेट कुछ questions वहाँ पर discuss की है बट सिंस आपकी जो Indian biodiversity है काफी vast है काफी सारे topics यहां से बनते हैं तो एक और session कल हम particularly कोशिश करेंगे species relatedly discuss करेंगे उसी तरी की question आपके UPSC में पूछे भी जाते हैं ठीके जी तो एक बार अच्छे से revise कर के आईएगा ताकि आप अच्छे से यहां पर attempt कर सकें So that will be all All the very best and have a good night काफे जstatना the क्यू조र बार के डापना अच्षर्ण